गुड मॉर्निंग बच्चों।
Good morning sir.
बच्चों, आज हम पाठ हम और हमारी फ़सलें पढ़ेंगे। बच्चों, बताओ, जब तुम स्कूल आते हो तो तुम्हें रास्ते में क्या क्या चीज़ दिखाई देती है?
सर हमें लहराते खेत और हरी भरी फ़सलें दिखाई देती हैं।
बच्चों, ये हरे भरे पौधे, अनाज, सब्ज़ियाँ, फल आदि किसान की कड़ी मेहनत से मिलते हैं। किसान को अन्नदाता भी कहते हैं।
सर आप हमें फ़सल उगाने के तरीके बताइए।
ठीक है बच्चों, किसी भी फ़सल या अनाज को उपजाने के लिए सर्वप्रथम मिट्टी एवं मौसम की जानकारी आवश्यक है। अब मिट्टी कई प्रकार की होती है, जैसे बालुई मिट्टी, चिकनी मिट्टी, सिल्ट मिट्टी, दोमट मिट्टी, काली मिट्टी आदि। बालुई मिट्टी बालुई मिट्टी में जो कण होते हैं बालू के, वो बड़े बड़े होते हैं मोटे मोटे होते हैं और उनमें उगाई जाने वाली फ़सलें तरबूज, खरबूज और बाजरा होती हैं। चिकनी मिट्टी तो चिकनी मिट्टी में जो मिट्टी के जो कण होते हैं बहुत बारीक बारीक होते हैं और बालू की अपेक्षाकृत कम होते हैं इसमें बारीक कण। इसमें गेहूँ, चना, मटर, धान फ़सलें उगाई जाती हैं। जो सिल्ट मिट्टी होती है उसमें महीन कण होते हैं जिसमें गेहूँ, गन्ना आदि फ़सलें उगाई जाती हैं। दोमट मिट्टी, बालुई मिट्टी, चिकनी मिट्टी तथा सिल्ट मिट्टी से मिले जुले होते हैं और इसमें धान, कपास, गन्ना आदि फ़सलें उगाई जाती हैं।
सर किसी भी मौसम में कोई सी भी फ़सल उगाई जा सकती है क्या?
नहीं बच्चों, ऐसा कुछ नहीं है, मौसम के अनुसार ही फ़सलें उगाई जाती हैं। बच्चों, भारत के अलग अलग भागों में अलग अलग फ़सलें होती हैं। ये फ़सलें वहाँ की मिट्टी और मौसम पर निर्भर करती हैं। पानी एवं ताप की आवश्यकता अनुसार फ़सलें अलग अलग समय में बोई जाती हैं। ऋतुओं या मौसम के आधार पर फ़सलों को तीन भागों में बांटा गया है। नंबर एक रबी, नंबर दो खरीफ, नंबर तीन जायद।
सर आप खरीफ, रबी और जायद की फ़सलों के बारे में समझाइए ना।
ठीक है बच्चों, सुनो, ध्यान से सुनना। खरीफ फ़सल जो होती है उसमें धान, मक्का, ज्वार, बाजरा, मूंग, उड़द, गन्ना, कपास, तंबाकू, जूट आदि आती हैं और यह वर्षा ऋतु अर्थात जुलाई अगस्त के प्रारंभ में बोई जाती है तथा जाड़े के प्रारंभ में या नवंबर में काट ली जाती है। रबी जो फ़सल होती है उसमें गेहूँ, जौ, चना, मटर, अलसी, अरहर, राई, सरसों, आलू आदि आते हैं और ये फ़सलें जाड़े के प्रारंभ अर्थात नवंबर में बोई जाती हैं तथा गर्मी के प्रारंभ अप्रैल में काट दी जाती हैं। और जायद की जो फ़सलें होती हैं उसमें सब्ज़ियाँ, ककड़ी, खरबूजा, तरबूज आदि आते हैं और ये फ़सलें गर्मी के प्रारंभ मतलब अप्रैल में बोई जाती हैं तथा वर्षा के प्रारंभ और जुलाई में काट ली जाती हैं। ओके बच्चे, समझे कुछ? अच्छा बताओ बच्चों, आपके यहाँ पर कौन कौन सी फ़सलें उगाई जाती हैं?
सर हमारे यहाँ धान, गेहूँ, खीरा, गन्ना, कपास और मेंथा जैसे अनेक प्रकार की फ़सलें उगाई जाती हैं।
अच्छा बच्चों, ये बताओ, आपने कभी खेत को पानी लगते देखा है? वो किस तरीके से किसान खेत को पानी देते हैं?
सर, मैंने तो इंजन और मोटर से पानी चलते हुए देखा है और वहाँ पे हम कभी कभी जाके नहाए भी आते हैं।
बहुत सही बेटा। अब देखो, हम बताते हैं कि पहले जो किसान था वो किस तरीके से अपने खेतों को पानी लगाता था। पहले जो किसान था वो तालाब, झील, नदी, कूपों, नलकूपों, नहर आदि से पानी प्राप्त करता था। इस जल को अपने खेतों तक पहुँचाने के लिए वह अनेक साधनों का प्रयोग करते हैं, करते थे, जैसे बेड़ी, ढेकली, मोट, रहट, चैन पंप आदि। और बच्चों, क्या आप जानते हैं आजकल सिंचाई की नई पद्धति जिसको ड्रिप या टपक सिंचाई और, और स्प्रिंकल या छिड़काव सिंचाई का भी प्रयोग किया जाता है। टपक पद्धति द्वारा पानी पौधों की जड़ों पर बूंद बूंद बाल्ब पाइप आदि से डाला जाता है। फल, फूल, सब्जी आदि की सिंचाई टपक सिंचाई के माध्यम से की जाती है, जबकि गेहूँ, मटर आदि सिंचाई आदि की सिंचाई स्प्रिंकल या फुब्बारा पद्धति द्वारा की जाती है। ये दोनों सिंचाई सूखे या कम वर्षा वाले क्षेत्रों में प्रयोग की जाती हैं, क्योंकि इससे पानी की बचत होती है और फसल अच्छी होती है। छिड़काव पद्धति बलुई मिट्टी के लिए अत्यधिक उपयोगी है। अच्छा बच्चों, कभी आपने किसान को अपने खेतों में मिट्टी को उपजाऊ बनाने के लिए कुछ डालते देखा है, जिसको हम खाद कहते हैं? क्या आप बता सकते हो वो कौन कौन सी खाद डालते हैं या कौन कौन से उर्वरक का प्रयोग करते हैं?
सर, वो तो गोबर की खाद, यूरिया और एनपीके ज़्यादातर डालते रहते हैं।
सही कहा बच्चों आपने, परंतु आप जानते हो खाद दो प्रकार की होती है, एक तो होती है जैविक खाद और दूसरी होती है उर्वरक या रासायनिक खाद। जैविक खाद में गोबर की खाद, कंपोस्ट की खाद जिसमें बेकार साग, सब्जी, पौधे, पत्तियाँ आदि आते हैं, नीम की खली की खाद, मलमूत्र की खाद और केंचुए से तैयार खाद जिसको हम वर्मी कंपोस्ट कहते हैं। और उर्वरक या रासायनिक खाद में urea, ammonium sulphate, DAP, zinc sulphate, muriate और पोटास आदि आते हैं। बच्चों, जैविक खाद के प्रयोग से मिट्टी उपजाऊ होती है, फसल पर कोई हानिकारक प्रभाव नहीं पड़ता है, परंतु रासायनिक खादों का प्रयोग करने से शुरुआती साल में तो फसल उपज ज़्यादा होती है, परंतु बाद में धीरे धीरे भूमि बंजर होने लगती है और इसका अधिक मात्रा में प्रयोग करने से भोजन में जहरीले तत्वों की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे हमें अनेक बीमारियां हो जाती हैं और जो जानवर इन फसलों को खाते हैं उनमें भी बीमारियां हो जाती हैं। अच्छा, अब बताओ बच्चों, अब तुम अपने पापा या दादा से कौन सी खाद खेत में डलवाने के लिए कहोगे?
सर हम जैविक खाद का प्रयोग करने के लिए कहेंगे।
और क्या बच्चों आपको इस बारे में पता है कि किसान अपनी फ़सलों की जानवर, जानवरों एवं कीट पतंगों से सुरक्षा भी करते हैं? कटीली झाड़ी एवं पौधों की बाड़ आदि बनाकर जानवरों से रक्षा करते हैं एवं कीट पतंगों और रोगों से बचाने के लिए आवश्यक मात्रा में कीटनाशक दवाओं का भी प्रयोग करते हैं। हाँ बच्चों, अगर किसान अगर अपने खेतों में कीटनाशक दवाई नहीं डालेगा तो उसमें कीट पतंगे, सूंडियाँ आदि लग जाएँगी और वह उसकी फ़सल को बर्बाद कर देंगी। अब हम बात करते हैं फ़सल की कटाई एवं उसका भंडारण। फ़सल पक जाने के बाद उसकी कटाई, मड़ाई एवं ओसाई मजदूरों एवं आधुनिक मशीनों के द्वारा की जाती है, जिससे अनाज के दाने एवं भूसा अलग अलग हो जाते हैं। फिर अनाज को अच्छी तरह सुखाकर उसे सुरक्षित स्थान पर रख दिया जाता है।